हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 का न्यू अपडेट आया है 25201। इसके बारे में बात करेंगे, इसको कैसे अपडेट करते हैं, क्या क्या नया फीचर आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, ये सब देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले करंट वर्जन दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको करंट वर्जन दिख जाएगा। अभी आपको इसको अपडेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो अपडेट, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे भी दिख जाएगा विंडो अपडेट, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा चेक फॉर अपडेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके केस में भी ये वाला अपडेट यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यदि आपके केस में देव चैनल होगा तो आपके केस में भी ये वाला अपडेट यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा 25201, यही आज के डेट में रिलीज हुआ है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड और इंस्टॉल दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ऑटोमेटिक डाउनलोड होकर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। 100% कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको रीस्टार्ट करने के लिए आएगा, तो आपको क्या करना है, रीस्टार्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये रीस्टार्ट होकर अपडेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, बस यहाँ पे आपको वेट करना है।
रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो गया होगा। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे अपडेट हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा 25201। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे इस अपडेट के अंदर क्या क्या नया फीचर आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, ये सब देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ये वाला जो रिलीज हुआ है इसका आईएसओ भी रिलीज कर दिया है। यदि आप इसका आईएसओ डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेलेक्ट एडिशन, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा 25201। आपको यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपने हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड करने के लिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके केस में भी डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एक नया फीचर दिख जाएगा। यहाँ पे विजेट को आप एक्सपेंड कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा बड़ा करने वाला आइकन। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। इस तरह से आपके केस में भी इस तरह से ये बड़ा हो जाएगा। लेकिन ये फीचर अभी कुछ ही लोगों को मिला है, धीरे धीरे सभी लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद यदि आप जो भी जितना भी छोटा करना चाहते हैं छोटा कर सकते हैं, विजेट को बड़ा करना है तो बड़ा कर सकते हैं, कस्टमाइज करना चाहते हैं जो भी साइज आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं इस विजेट का साइज को। यदि डिफॉल्ट रखना है तो आप इस तरह से डिफॉल्ट भी यूज कर सकते हैं। तो ये नया फीचर यहाँ पे ऐड किया है तो ये अच्छा है। इसके बाद यहाँ पे एक नया फीचर और दिख जाएगा। यहाँ पे गेम पास विजेट यहाँ पे ऐड किया है, यानी जो पहले से ऐड था इसको और ज्यादा इंप्रूव किया है। इंप्रूव ये किया है कि यदि आप कोई भी गेम पास से कोई गेम खेलते हैं तो उस गेम का हिस्ट्री आप यहाँ से देख सकते हैं। यदि आपका गेम पास यहाँ से इनेबल होगा, यानी आपका गेम पास के प्रोफाइल से ये हिस्ट्री आपको बता देगा अभी रिसेंट गेम आपने कौन सा खेला था, ये सारा चीज यहाँ पे आपको ये डिटेल दिख जाएगा इसी विजेट के अंदर। तो ये नया चीज यहाँ पे ऐड किया है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे पहले वाला जो सर्च वाला बटन था यहाँ पे इसको रिमूव कर दिया है। यदि आप इसको रीस्टार्ट करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। ये टेम्पोररी रिमूव किया, बाद में जब इसको ज्यादा इंप्रूव करेगा तो दोबारा यहाँ पे ऐड कर देगा। तो अभी फिलहाल टेम्पोररी यहाँ पे इसको रिमूव किया है। अब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके केस में दिखेगा। तो यहाँ पे ये चेंजेस किए हैं। इसके बाद आप देखेंगे जिन लोगों को पहले वाला केस में यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे एनिमेटेड वाला जो पार्ट यहाँ पे ऐड किया था, जिन लोगों को पहले नहीं मिला हुआ था इस अपडेट के अंदर सभी लोगों को मिलना शुरू हो गया है। यहाँ पे जो एनिमेटेड आइकन आता है अभी आप देखेंगे जिसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एनिमेटेड होता हुआ आएगा। तो इस चीज को यहाँ पे सभी के लिए रोल आउट कर दिया है। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे चेंजेस दिख जाएगा। पहले यदि आपको फाइल एक्सप्लोरर के अंदर कोई चीज सर्च करना होता था तो यहाँ पे आप टाइप करते थे, टाइप करने के बाद यहाँ पे आप इंटर करते थे, इंटर करने के बाद ही यहाँ पे सर्च स्टार्ट होता था। लेकिन अभी अपडेट कर दिया, अभी आपको कोई चीज सर्च करना होगा तो जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो टाइप करते ही ऑटोमेटिक ये सर्च होना शुरू हो जाएगा। आपको इंटर प्रेस करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक ये सर्च होना शुरू हो जाएगा। तो इस चीज को यहाँ पे इंप्रूव कर दिया है और बहुत ही अच्छा ये फीचर यहाँ पे ऐड किया है। इस चीज को करना जरूरी था और ज्यादा हेल्प मिलेगा आप लोगों को भी। इसके बाद होम पे सर्च रिजल्ट के अंदर बहुत सारा क्लाउड फाइल यहाँ पे एडिशनल ऐड किया है एक्सपेरिमेंट करने के लिए, तो यहाँ पे ये चेंजेस भी दिख जाएगा। इसके बाद पहले कुछ गेम के अंदर यदि आप माउस को मूव करते थे तो मूव करने में यहाँ पे कुछ इशू आ रहा था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए है। इसके बाद यहाँ पे जो पीनेट फाइल होता था, यहाँ पे कोई चीज आप पीनेट फाइल करके ऐड करते थे, ऐड करने के बाद यहाँ पे इस पीनेट फाइल के अंदर अनपीनेट करने में या ऐड करने में यहाँ पर कुछ इशू आ रहा था, तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए है। इसके बाद यहाँ पे जो फाइल एक्सप्लोरर के अंदर मेमोरी लीकेज का प्रॉब्लम था तो इस प्रॉब्लम को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद टास्क बार के ऊपर यहाँ पे ओवरफ्लो फ्लाइआउट का कुछ इशू आ रहा था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पे वन नोट के अंदर कुछ इशू था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद सेटिंग के अंदर यहाँ पे ऐप क्रैशिंग का इशू था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद यहाँ पे विजेट के अंदर कुछ नोटिफिकेशन का इशू था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके बाद टास्क मैनेजर के अंदर यहाँ पे रिलेविटी का कुछ इशू आ रहा था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिए हैं। इसके अलावा भी इस अपडेट के अंदर बहुत सारा बग फिक्स किया है। तो आपको क्या कहना है, इस अपडेट को जरूर अपडेट कर लेना है, पहले के मुकाबला अच्छा ही रिस्पॉन्स मिलेगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.